मिली बस ipad कोραिते हुआ जाहें नारी में जोक्त किर्टी इसार कर रहा है हो dream को चैनल को सब्सक्राइन आख यह जो दो तूटिस का है जत्रा पया barkp 5 इस नाम से बेचा जा रहा है लेकिन majority of countries में इसका कार को MG GT इस नाम से बेचा जा रहा है MG company ने इस कार को सब सब पे ले 2014 में launch किया था यानि इसका first generation variant आया था 2014 में और 2021 में इसके second generation variant को launch किया था जब ये कार इंडियन market में launch हो जाएगी तो इसका मुकाबला रहेगा हुंडा की city के साथ इसके अलावा हुंडा की वेरना, मारतियो सुज़ू की सियाज, Toyota की upcoming बेल्टा इन कारों के साथ इसका तगड़ा मुकाबला रहने वाला है तो यह पर हुंडा की city और हुंडा की वेरना को टक्कर देने के लिए MG की GT यह कार इंडियन market में बहुत जल्दी launch होने वाली है, हाला की यह एक compact sedan SUV का है, अगर मैं इसके dimensions की बात करू, तो इसकार की length है 4675 mm की, जो की हुंडा city की मुकाबले 126 mm ज्यादा है इसकी अलावा इसकार की width है 1842 mm की, जो की हुंडा city की मुकाबले 94 mm ज्यादा है और इसकी height 1480 mm की है, जो की हुंडा city के मुकाबले 9 mm कम है तो यह पर length के मामने में और width के मामने में यह हुंडा city और हुंडा वेरना के आगे निकल जाती है, लेकिन इसकी height 9 mm कम है as compare to हुंडा की city, अगर इसकी engine specifications की बात की जाए, तो company ने इसके अंदर 2 petrol engine दिये हुए है, 1.5 liter 4 cylinder petrol engine जो की लगबग 118 bhp की power output निकालता है इसकी अलावा 1.5 liter turbo charge petrol engine भी इसके अंदर दिया जाता है जो की लगबग 173 bhp की power output निकालता है तो है पर इसके अंदर आपको turbo petrol engine में मिलेगा 1.5 liter का जो की अच्ची कास्य power output प्रडूस कर पाता है mg company ने इसकार को GM Patak के इसे platform पर build किया है हलागे इसे platform का नाम भी काफी अज़िब है, इसकार को आज के डेट में मिडल इस में बेचा जा रहा है इसके अलवा कुवेट, ओमन, एमिरेट, साओधी अरेबिया इसके अलवा बकी कांट्रीज में इस अगार को बेचा जाता है और इस अगार की प्राइज दुबई में काफी अट्रक्टिव है वह सुनकर तो आपके डेफिनिटली हुश उडने वाल है उसके बार में हम आगे डिटिल में बात करेंगे अगर इसके एक्स्टेलर लुक के बात कुवेट, इसका फ्रेंट फीशा और इसका रियर का फीशा काफिया तक अग्रेसिव है और इसके जो लाइटिंग का सेट अप है ये भी दिखने में काफिया तक कमाल का है इसका जो रूफ लाइन है, स्लोपिंग रूफ लाइन है ये आपको कुपे स्टाइल स्वी की याद दिला देगा लेकिन ये कुपे स्टाइल सिधान कार नहीं है ये एक compact sedan car है हाला कि इसके sloping roof line की वज़े से इसके side profile में एक attractiveness आ जाता है वही MG company ने इसके front fisha में signature grill का use किया हुआ है center में आप MG की badging देख सकते है इसके अलावा attractive design के साथ LED DRL भी इसके अंदर इस्तमाल करी गई है LED headlight का setup भी इसके अंदर आपको मिलने वाला है वही इसके rear fisha की बात को तो इसके rear के tail light का design भी काफिया तक मस लगता है इस गार का जो road presence रहने वाला है वो काफिया तक मस रहने वाला है अगर इसके internet features की बात करो तो इसके internet में बहुत सरे premium features offer किये जदे है जैसे कि premium लेदर का इसके इंटेर में आपको देखने को मिल जाएगा इसके अलाबा इसका जो टचस्क्रीन इंफुर्टमर्स सिस्टेम है उसका जो एंगले वो driver की तरफ है यानि driver उसको easily adjust कर सकता है तो यह इसके अलाबा अज़ा मार्वल और इसकार को भी लाँच किया जगा उसके बाद इसकार को इंडिन माकेट में लाँच कर सकती है और रही बात की तो इसकार को डूबए में वेचा है दुबए में इसकार की प्राइज 48,000 एड जिसको अगर मैं इंडियन करन्सी में कनवर्ट करूं तो यह प्राइज हो जाती है लगबग 9 लाक रुपीस के असपास अगर इस प्राइज में एमजी कंपनी इसकार को इंडियन मार्केट में लॉंच करती भी है तो डेफिनिट के अंदर भी काफी कमाल के फीचर्स ओफर करे गए हैं तो सिमिलरली एमजी की जिटी इसकार के अंदर भी कमाल के फीचर्स दे जेंगे और इसकी बी कीमत 10-10 लाक रुपे से शुरू हो सकती है आपको क्या लगता है एमजी की इस सीडान कार की कीमत कितनी होनी चाहिए धूसी बढ़ख इसकार के लिए एमजी क्वे गिचार्स देम आट क्योंच के अ कहांगे एमजी कितने एम प्लेश चाहिए और अट अंवे धगता है एमजी प्या खूसे और श पंवे एम फले तो संवेवाबवाबगे च्टार्स खंवे